नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी जो परीक्षा पाँच दिसंबर को प्रारंभिक हुई थी उसकी, तो उसके बारे में कल वाले लेक्चर में हम लोगों ने बात की थी कि उसकी कट ऑफ क्या जा सकती है और Official Answer key के अनुसार आप लोग के बहुत सारे कमेंट मिले, बहुत सारा आप लोग का जो है एक पोल भी मैंने कराया था यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में, उसमें भी आप लोगों ने अपना जो है अपनी राय दी, अपने मार्क्स बताए। तो आज इस वीडियो में हम लोग जो है क्या संभावित कट ऑफ जा सकती है उस पर चर्चा करेंगे और उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि कौन से ऐसे प्रश्न हैं जो आपके जो है कम मार्क्स को बढ़ा सकते हैं, यानी जो objectionable क्वेश्चंस हैं, आपत्ति वाले प्रश्न हैं, उनका आपको साक्ष्य सहित उत्तर किस तरह से देखना है। तो इस वीडियो को पूरा शुरू से आखिरी तक देखिएगा, कोई जल्दबाजी नहीं है और प्रश्न बाद में पूछिए, पहले जो है चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिए। तो देखिए, ये नोटिस कल जारी हुई थी आठ दिसंबर को और इसमें जो है केवल चौदह दिसंबर तक आपको ऑब्जेक्शन करने का समय दिया गया है। लगभग नौ से दस प्रश्न ऐसे हैं जिसमें ठीक ठाक तरह से आपत्ति आप कर सकते हैं और उनका सभी का मैं अभी पूरी डिस्क्रिप्शन के साथ आपको बताता हूँ क्या क्या प्रूफ उसमें लगाए जा सकते हैं, कहाँ पर जो है आयोग को चैलेंज किया जा सकता है, क्योंकि ये जो है दस प्रश्न या नौ प्रश्न जो भी हैं ये आपका जो है अगर आपके मार्क्स कम हैं या आप मेरिट से बाहर होने की संभावना रखते हैं तो आपको जो है फिर से अंदर ला सकते हैं। तो सबसे पहले ऑब्जेक्शन कैसे किया जाता है ये प्रश्न उठता है। तो आप जो है अपने हाथ से या जो है टाइप कराकर ये प्रारूप आपको बनवाना होगा। इसमें इस तरह से बिल्कुल सेम इसी तरह से अभ्यर्थी का नाम, अनुक्रमांक, परीक्षा का नाम, विषय का नाम, अगर जीएस का और हिंदी का अलग अलग देना है तो अलग अलग ही देना है, तो उसमें सामान्य अध्ययन और सामान्य हिंदी लिख दिया जाएगा। ब्रैकेट में प्रश्न पत्र आप लिख दीजिए कौन सा है, पहला या दूसरा। फिर प्रश्न पत्रिका का जो सीरीज आपका है ए बी सी डी उसमें से लिख दीजिए। फिर आपको सेम ये फॉर्मेट ड्रा करना है, एक दो तीन चार जो पांच कॉलम दिए हैं इसमें, और क्रम संख्या में क्रम संख्या लिखेंगे, प्रश्न संख्या लिखेंगे आपके सीरीज की जो है, आयोग ने क्या उत्तर दिया है वो लिखेंगे आप Official Answer key से। प्रत्यावेदक का उत्तर यानी आप कौन सा जो है सही मानते हैं, आप मान लीजिए आयोग ने कहा कि ए है, आप डी सही मानते हैं तो यहाँ पर आप डी लिखेंगे। फिर आप साक्ष्य लिखेंगे। साक्ष्य में आप जो है मान लीजिए आप किसी प्रश्न में आपत्ति कर रहे हैं तो आप लिखेंगे पुस्तक का नाम, जैसे एम लक्ष्मीकांत की पुस्तक जो है और उसका जो है कौन से ईयर का वो प्रिंट है, यानी कौन सा संस्करण है। मान लीजिए फिफ्थ एडिशन है तो फिफ्थ एडिशन और ईयर लिख देंगे 2016 2015 और उसका पेज नंबर इतना, ये यहाँ पर लिखेंगे और साथ में आप उसको अटैच भी कर सकते हैं उसका प्रिंट आउट निकाल कर। तो ये तरीका हुआ। और ये रजिस्टर्ड पोस्ट तक जो है, पोस्ट से जो है आपको पहुंच जानी चाहिए पाँच बजे तक चौदह तारीख को जो है, इसलिए आप जितनी जल्दी इसको भेजेंगे उतना अच्छा रहेगा। अगर आप इलाहाबाद में या प्रयागराज में ही रहते हैं, आसपास रहते हैं, तो आप वहां पर काउंटर पर भी जाकर रिसीव करा सकते हैं और इनके नाम ये भेजा जाएगा। ये पूरी विज्ञप्ति आप जो है पढ़ लीजिएगा। तो ये प्रारूप है, इसलिए इस पर आप क्वेश्चन पूछने की ज़रूरत नहीं है। जितने भी लोग जो है चाहें आपत्ति दर्ज करा सकते हैं और ये मत सोचिएगा कि कोई दूसरा आपत्ति दर्ज कराएगा तो मुझे फ़ायदा मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोग जब आपत्ति दर्ज कराते हैं तो आयोग पर दबाव बनता है उस प्रश्न को बदलने के लिए, उसको रेक्टिफाई करने के लिए। समीक्षा अधिकारी का जैसे ही EXAM हुआ उसके बाद जो है मेंस का कोर्स ज्वाइन करने के लिए बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही हैं। तो आपको जो है RO/ARO Mains लिखकर nine five zero six seven four two five four six पर WhatsApp से भेज देना है। सारी जानकारी आपको दे दी जाएगी, आप कॉल भी कर सकते हैं। और हमारा बैच जो है प्रारंभ हो चुका है, कोर्स ऑलरेडी पूरा बना हुआ है और जल्दी ही उसमें प्रैक्टिस सेशन भी स्टार्ट कराया जाएगा। इसी तरह से जो लोग 2022-23 के लिए समीक्षा अधिकारी प्रीलिम्स की EXAM की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे जो है बिल्कुल बेसिक से तैयारी करने के लिए फाउंडेशन कोर्स से जुड़ सकते हैं और उसके लिए भी आपको जो है RO/ARO Foundation course इसी नंबर पर लिखकर WhatsApp करना होगा। आगे बढ़ते हैं। हिंदी में जो साठ प्रश्न है, वैसे तो उसमें जो है आयोग के जो उत्तर हैं वो लगभग जो है सभी सही हैं, किसी पर भी इस तरह का कोई विशेष आपत्ति नहीं की जा सकती। छोटी मोटी जो है टाइपिंग मिस्टेक्स हैं, लेकिन जो है कुछ लोगों ने रिक्वेस्ट की थी छत्तीस वाले प्रश्न पर, ये सीरीज़ ए से हम लोग जो है बात कर रहे हैं। तो छत्तीस जो है नंबर क्वेश्चन जो है इसमें जो है आयोग ने कहा है कि तद्भव शब्द क्या है, बांझ है, ठीक है, लेकिन इसमें जो है जो बलवान शब्द लिखा है इसकी वर्तनी अशुद्ध है। ये बलवान कैसे लिखा जाना चाहिए था, बलवान जो है आप इस तरह से लिखा जाना चाहिए था। और तो इस हिसाब से जो है आप इस पर आपत्ति भेज सकते हैं अगर जो है टाइपिंग की त्रुटि को माना जाएगा, क्योंकि बलवान जब इस तरह से लिखा जाएगा तो वो अशुद्ध है। तो इसके लिए जो है मैं आपको साक्ष्य भी दे रहा हूँ। साथ में जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में जो है आपको एक फोल्डर का लिंक मिलेगा जो गूगल ड्राइव का फोल्डर है, उसमें जितने भी साक्ष्य मैं यहाँ पर बोलता जाऊँगा प्रश्नवार सब कुछ वहाँ पर जो है है, आप उसको देख सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो ये आदर्श हिंदी शब्दकोश है, पूरा यहाँ पर विवरण दिया है इसके पाँच सौ छप्पन नंबर पेज पर, इसका PDF वहाँ पर दिया हुआ उस फोल्डर में। बलवान लिखा हुआ है जो कि जो है संस्कृत शब्द है, यानी कि जो है क्या है ये तत्सम शब्द है, लेकिन बलवान लिखा जो है इस तरह से जाता है। इसी प्रकार जो है बाकी भी राजपाल हिंदी शब्दकोश जो है जो डॉक्टर हरदेव बाहरी का है उसका भी मैंने साक्ष्य दे रखा है उसी फोल्डर में। और एक और डिक्शनरी जो है जो प्रभात आधुनिक हिंदी कोश है उसका भी वहाँ पर जो है मैंने आपको दे रखा है प्रमाण। अगर आप ऑब्जेक्शन करना चाहें तो कर सकते हैं। हो सकता है जो आयोग इस प्रश्न को कैंसिल कर दे अगर वो सभी की बात को सुनने के लिए तैयार हो जाए। अब बढ़ते हैं जीएस की प्रश्नों की ओर। तो जीएस में जो है आप लोगों से मैंने पूछा था कि कौन-कौन से प्रश्न आपको विवादित लग रहे हैं, वैसे मैंने भी जो है आपको कुछ बताए थे। तो यहाँ पर प्रश्न को देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। तीस नंबर प्रश्न है, इसमें अल मसूदी के बारे में दिया है कि नाइन नौ सौ सत्तावन ईस्वी में जो है वो भारत भ्रमण पर आया। तो निश्चित रूप से ये गलत है क्योंकि जो है उसका जो है मृत्यु इसके एक साल बाद ही हो गई थी। तो आप इसके लिए जो है सबसे अच्छा है सीबीएसई बोर्ड की जो है ये क्लास एलेवेंथ की बुक है, जिसका PDF भी आपको जो है दिया गया है। उसमें जो है पेज नंबर आप थर्टी पर देखेंगे तो अल मसूदी के बारे में लिखा हुआ है और इस बुक को में जो है थर्टी नंबर पेज पर Al Masudi and Arab traveller visited India in 1941 to 1943 AD and wrote about Rashtrakuta. तो ये जो है एक बहुत अच्छा प्रमाण है, सरकारी पुस्तक है जो है सीबीएसई बोर्ड की, और इससे जो है आपका काम चल जाएगा। तो इस तरह से जो है जो आयोग के द्वारा जो है ये सही आंसर माना गया है, इसको आप जो है चैलेंज कर सकते हैं और निश्चित रूप से जो है ये एक्सेप्ट होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लेंगे 41। यहाँ पर पूछा गया है जीवाश्म ईंधन के बाद भारत में भारतवर्ष की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए दूसरा सबसे बड़ा महत्वपूर्ण स्रोत क्या है। तो आयोग का उत्तर दिया हुआ है डी ऑप्शन, लेकिन जो है इसमें मैंने भी जब हल कराया था तो मैंने आपको जो है हाइड्रो पावर एनर्जी बताया था। तो इसके संबंध में जो है एक प्रमाण, इसमें कई प्रमाण जो है हो सकते हैं। तो एक अक्टूबर 2020 की जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ही जो है पब्लिकेशन की बुकलेट है, ये आपके सामने है इसका कवर पेज। इसमें जो है आप जब देखेंगे आगे के पेजेस में तो यहाँ पर जो है ऑल इंडिया इंस्टॉल कैपेसिटी दी हुई है दो इकतीस मार्च 2020 तक की। इसमें आप देखेंगे ये तो फॉसिल फ्यूल हो गया यानी कोल लिग्नाइट वगैरह हो गया पचपन दशमलव चार तीन, हाइड्रो इलेक्ट्रिक जो है बारह दशमलव तीन पाँच है और आर ई एस यानी रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज। अब रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज में जो है कई सारे सोर्सेज आते हैं, विंड भी आता है उसमें जो है, और टाइडल एनर्जी भी आता है, सोलर एनर्जी भी आता है, यानी सब कुछ मिक्स करके जो है ये दूसरे स्थान पे जा रहा है। लेकिन जो है इस तरह से देखा जाएगा तो सेकंड जो है लार्ज लार्जेस्ट जो है हाइड्रो पावर होना चाहिए। इसी तरह का जो है 2019-20 का ही जो है ग्रॉस इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन, वो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी थी, ये जो है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन कैपेसिटी है। तो इसमें भी जो है हाइड्रो पावर जो है लगभग 12 परसेंट आपको दिया हुआ है और आर ई एस जो है इसमें 10 परसेंट है। यहाँ पर निश्चित रूप से आप सीधा सीधा देख सकते हैं कि सेकेंड लार्जेस्ट जो है उत्पादन के मामले में हाइड्रो पावर ही है।
तो आप इसको जो है ऑब्जेक्शन के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वेबसाइट है power min G O V dot in, ये यहाँ पर यू आर एल है, अगर आप ध्यान से इसको पढ़ेंगे तो यहाँ पर भी डिस्प्ले किया गया है। फॉसिल फ्यूल से जो है साठ दशमलव दो परसेंट एनर्जी जो ये कैपेसिटी है और ये स्थिति है तीस नौ दो हज़ार इक्कीस की, यानी बिल्कुल ही रिसेंट है। फिर नॉन फॉसिल फ्यूल में आते हैं तो यहाँ पर R E S including hydro power जो है अड़तीस दशमलव तीन परसेंट है। अब उसके अंदर जाते हैं तो हाइड्रो पावर जो है बारह परसेंट है और विंड सोलर एंड अदर जो है एनर्जी सोर्सेज जो है ये छब्बीस दशमलव चार परसेंट है। तो कहीं भी सोलर एनर्जी को सेपरेटली नहीं दिया गया है कि वो हाइड्रो से ज़्यादा है, ये वेबसाइट पर ही दिया हुआ है, ये वहाँ पर जो है इंस्टॉल कैपेसिटी है, इसमें भी आप देख सकते हैं, यहाँ डायग्राम से आप समझ सकते हैं। तो ये जो है PDF आपको दी गई है इसी फोल्डर में, आप वहाँ पर देख सकते हैं और इसको एक प्रूफ के रूप में जो है यूज़ कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 46 की बात करते हैं। एक क्वेश्चन आया था, which of the following eatables is the best source of all essential amino acid. तो मैंने जब ये सॉल्व कराया था तब भी मैंने बताया था कि अंडा और मछली इन दोनों में ही सारे इसेंशियल अमीनो एसिड्स पाए जाते हैं, लेकिन आयोग ने उत्तर दिया है केवल अंडे का, और ऐसा कहीं भी नहीं लिखा है कि सर्वाधिक अंडे में पाया जाता है या जो है मछली में उससे कम पाया जाता है। यहाँ पर केवल ये पूछा है कि सभी इसेंशियल अमीनो एसिड्स किस में पाए जाते हैं। तो इसके लिए हम एनसीईआरटी बोर्ड की जो है ये बुक है, ये उसका पहला पन्ना है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसका नाम health and physical education class ninth. अब इसमें जो है जब न्यूट्रिएंट्स वाले उसमें कॉलम में जाते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे proteins of animal origin are found in milk, egg, cheese, fish and meat. Proteins from these sources, यानी ये जो चारों सोर्सेज लिखे हुए हैं, contain all the essential amino acids in adequate amount. यानी यहाँ पर कहीं नहीं ऐसा लिखा है कि किसी में कम पाया जाता है, किसी में ज़्यादा पाया जाता है। और क्वेश्चन में भी यही पूछा गया है कि किसमें सभी आवश्यक अमीनो अम्ल पाए जाते हैं। तो ये हमारा जो है एक ऑथेंटिक प्रूफ है जिसके आधार पर जो है आप ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं। इस बुक की जो है PDF फाइल जो है उसी फोल्डर में आपको गूगल ड्राइव के लिंक में दी हुई है। आगे बढ़ते हैं, 48 नंबर क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन में जो है आयोग ने कहा है कि जो योजनाएँ हैं इसमें सुमेलित कौन सा नहीं है। राष्ट्रीय पोषाहार मिशन योजना 2003 ये सुमेलित नहीं है।
और ये जो महिला साम्राज्य योजना दी गई है, इस तरह की भी कोई योजना एग्जिस्ट नहीं करती है। महिला समाख्या योजना है जो यहाँ पर त्रुटिवश साम्राज्य लिखा गया है। तो एक तो ये एरर हो गई। दूसरा, अगर राष्ट्रीय पोषाहार मिशन की बात करें तो राष्ट्रीय पोषाहार मिशन ये जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का बजट है, 30 जुलाई 2003 को जो है ये गजट किया गया है और इसमें राष्ट्रीय पोषाहार मिशन गठित करने की पूरी संरचना की व्यवस्था की गई, यानी ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो इस हिसाब से जो आयोग ने कहा कि ये सुमेलित नहीं है, ये भी जो है उनके द्वारा गलत उत्तर दिया गया है। तो आप जो है इसको भी ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं। ये PDF भी जो है आपको वहाँ पर दी गई है। अगले प्रश्न की बात करें, क्वेश्चन नंबर 53। अब ये तो जो है ग्रॉस मिस्टेक है आयोग की जो है, जिनको बिल्कुल पहली ही नज़र में कोई भी देख के कह सकता है। उन्नीस सौ तिरानवे में कौन सी भाषा आठवीं अनुसूची में सम्मिलित नहीं की गई? तो इसमें से कोई भी भाषा ऐसी है ही नहीं जो उन्नीस सौ तिरानवे में सम्मिलित की गई हो या ना की गई हो। तो इसके लिए आप जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वेबसाइट है M H A dot G O V dot in, उस पर ये PDF अवेलेबल है। इस PDF का जो है डायरेक्ट यू आर एल लिंक ये है, या बाकी बहुत सारी पुस्तकें हैं। फिलहाल जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ही हम बात कर लेते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है of these languages 14 were initially included in the constitution. Sindhi language was added in 1967। Thereafter three more languages Konkani, Mainpuri and Nepali were included in 1992। Subsequently Bodo, Dogri, Maithili and Santhali were added in 2004। तो 2004 में इसको ऐड किया गया था। इसके अलावा जो सबसे ऑथेंटिक किताब मानी जाती है एम लक्ष्मीकांत साहब की, इसका आपके पास लेटेस्ट संस्करण भी होगा। फिलहाल मैं पाँचवें संस्करण की PDF की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर भी जो है आप देख सकते हैं। तो इसमें स्पष्ट रूप से लिखा गया है बोडो, डोंगरी, मैथिली और संथाली को 2003 के बानबे संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ा गया। ठीक है, तो इसमें कोई डाउट ही नहीं है, क्वेश्चन निश्चित रूप से जो है कैंसिल होना चाहिए और सभी को जो है इसका इक्वल मार्क्स शेयर होना चाहिए। तो आप और आपके पास और भी पॉलिटी की जो है ऑथेंटिक बुक्स होंगी, सभी में यही है, तो इसमें कोई डाउट नहीं है। आप इस पर जो है ज़रूर जो है ऑब्जेक्शन रेज करिए। अगला जो है हम बात करते हैं छप्पन नंबर की, उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में कार्यबल या वर्क फोर्स जिसे कहते हैं पॉपुलेशन में कितना। अब यहाँ पर जो है ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग या जो है किसी के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर जो है मैंने भी जो है अपने उत्तर में बताया था जो है कि इसमें डी ऑप्शन जो है सही होना चाहिए और आयोग द्वारा जो है इसको बी ऑप्शन को सही माना है। तो सरकारी वेबसाइट पे चलते हैं। सबसे पहले जो है उत्तर प्रदेश जो है स्टैटिस्टिक्स डिपार्टमेंट की जो वेबसाइट है उस पर जो है Uttar Pradesh at a glance 2020 है। अब यहाँ पर जो है इस PDF में जो हमारे काम की चीज़ ये है कि वर्क पार्टिसिपेशन रेट, बत्तीस दशमलव नौ चार परसेंट दिया गया है और ये है एज पर 2011 सेंसस। इसी तरह से उत्तर प्रदेश की जो सांख्यिकी डायरी है, सांख्यिकी विभाग के उस पर जो है उसमें भी अगर हम देखेंगे तो उत्तर प्रदेश में जो है जो मुख्य कार्यकार या कुल कार्यकार है उनका प्रतिशत जो है बत्तीस दशमलव नौ चार है। ये भी जो है आपको PDF दी जा रही है, तेईस नंबर पेज पर जो है ये लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं, एक और प्रूफ देखते हैं। Fifth annual employment and unemployment survey 2015-16 का है, जो वॉल्यूम वन है, इसकी भी PDF आपको दी गई है। यहाँ पर भी लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश में जो है ये तीस दशमलव एक परसेंट है। तो इस तरह से देखेंगे जो है बी ऑप्शन कहीं पर भी प्रमाणित नहीं होता है और इस पर काफ़ी जो है खोजा गया है इस क्वेश्चन को जो है, लेकिन इस तरह का नहीं है। मैंने भी जो है जब जनगणना का वीडियो आपको पढ़ाया था, यूपी की जनगणना का, तो उसमें जो है ये लास्ट वाला ही बताया था यूपी एट ए ग्लांस के अनुसार जो है। तो फिलहाल जो है ये कहीं भी प्रमाणित नहीं होता है और इसमें जो है आपको ऑब्जेक्शन ज़रूर करना चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं, question number sixty seven, e ration card. अब यहाँ पर जो है अगर देखा जाए तो इसमें एक टेक्निकल समस्या है, बाकी उत्तर इसका सही है कि दिल्ली ही जो है ऐसा जो है स्थान है या यूनियन टेरिटरी है जिसने ई राशन कार्ड सेवा को शुरू किया सबसे पहले। तो अब यहाँ पर जो है राज्य शब्द लिखा है, इंग्लिश वर्जन में भी लिखा हुआ है state, which of the following state. तो दिल्ली स्टेट नहीं है, आप लोग जानते ही अच्छी तरह से, यूनियन टेरिटरी है। तो जिन लोगों का ये प्रश्न गलत हुआ है तो वो भी जो है इस पर ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। तो इसमें सबको जो है अगर ये प्रश्न जो है डिलीट कर दिया जाता है तो सबको इक्वल मार्क्स मिल जाएगा, सभी को फ़ायदा होगा। अगला जो है क्वेश्चन नंबर 77 देखेंगे। इसमें जो है आयोग ने पहले आंसर को करेक्ट माना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। आयोग के अनुसार भैंस भदावरी वाला सही नहीं है, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। भदावरी जो है भैंस की जो है एक नस्ल होती है। तो इसके लिए हम लोग कुछ जो है बुक्स का प्रूफ लेते हैं। ये हैंडबुक ऑफ एग्री स्टेट्स है जो अच्छे पब्लिकेशन की है, अच्छे राइटर्स की है, एग्रीकल्चर की स्पेशलाइज्ड बुक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भैंस की नस्लों का वर्गीकरण लिखा है। यहाँ पर साफ-साफ भदावरी का उल्लेख किया गया है, एक चार्ट भी बना है। इसके बाद जो है यहाँ पर भी भदावरी लिखा गया है और ये कहाँ कहाँ पाया जाता है, मूल स्थान इटावा उत्तर प्रदेश का है, बाकी सभी मध्य प्रदेश के भिंड वगैरह दिए गए हैं। तो ये पूरी PDF दी गई है, इसमें सभी प्रजातियाँ जो है सभी जानवरों की जो है मैंने एक साथ आपको दे दी है, जिससे आप और को भी देख सकें जो है। और भदावरी जो पर एक पूरी बुक है, वो भी सरकारी प्रकाशन की जो है, तो इसका भी PDF आपको दिया गया है। ये national bureau of animal genetic resource है जो है। तो ये क्वेश्चन जो है ऑब्जेक्शनेबल है, आप निश्चित रूप से इसमें ऑब्जेक्शन करिए जो है। अगला जो है क्वेश्चन है 96 नंबर, इसमें जो है इंडिया फॉरेस्ट रिपोर्ट जो है 2019 के अनुसार पूछा गया है कि किस राज्य में जनजातीय जिलों की संख्या सबसे अधिक है। चारों जो है उत्तर पूर्व के राज्य हैं, नॉर्थ ईस्ट के। अब मैंने पढ़ाते समय भी आपको बताया था कि नागालैंड में जनजातीय जिले 11 हैं और मेघालय में भी 11 हैं, लेकिन आयोग ने उसका उत्तर जो है वो क्या माना है, आयोग ने इसका उत्तर जो है केवल नागालैंड माना है, उन्होंने जो है मेघालय वाली बात को नहीं स्वीकार किया है। तो ये देखिए India state of forest report volume 2, हालांकि ये प्रश्न ही नहीं आना चाहिए, India state of forest report में जो है फॉरेस्ट के बारे में पूछने को इतना कुछ है और इतना डीप क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसमें देखिएगा मेघालय, मेघालय में जो है the state has 11 districts all of which are tribal and hill districts. तो कितने हो गए मेघालय में, 11 जो है ट्राइबल और हिली डिस्ट्रिक्ट्स हो गए। ये पेज नंबर 173 पे मिलेगा आपको इस रिपोर्ट में जो आपको दिया गया है। और यहीं पर नागालैंड देखिए, the state has 11 districts all of which are tribal as well as hilly districts, और ये आपको मिलेगा जो है पेज नंबर 192 पे। तो ये जो है पर्याप्त है क्योंकि ये मूल स्रोत है और इसको आप करेंगे तो ये क्वेश्चन जो है निश्चित रूप से कैंसिल हो सकता है क्योंकि इसके दो उत्तर जो है सही हो रहे हैं। अगला प्रश्न जो है भारतीय रेलवे वाला है, इसमें जो है काफ़ी रिसर्च की गई। तो इस क्वेश्चन का जो उत्तर दिया गया है आयोग द्वारा कि एक और दो दोनों सही हैं। तो इसमें जो है कुछ साक्ष्य आप पहले देख लीजिए, जो है ये पीआईबी की वेबसाइट पर दिया है, इसमें साफ-साफ लिखा हुआ railway has plan to electrify balanced broad gauge routes by December 2023 to achieve 100% electrification of broad gauge routes. वहीं पर जो है पीआईबी पर ही Indian railway has plan to fully electrified track by December 2023 और जो है जीरो नेट जीरो वाला जो है 2030। तो इस तरह से इसमें जो है ऑब्जेक्शन मेरे अनुसार नहीं बनता है। कुछ लोग कह रहे थे कि ये 2024 होना चाहिए, तो लेकिन आप जो है अपने स्तर से भी इसको देख सकते हैं, लेकिन पीआईबी एक ऑथेंटिक जो है वो है जिसकी सूचना मान्य है। अगला प्रश्न है 114, निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर प्रदेश राज्य से प्र-, प्रभावित, एक तो शब्द लिखा है ये प्रवाहित होना चाहिए था, स्पेलिंग मिस्टेक इस बार बहुत सारी हैं, यानी कि जो है does not flow, जो यहाँ से होकर नहीं बहती है। तो गंडक नदी जो है यह इस आयोग ने कहा है जो कि गलत है, क्योंकि गंडक नदी जो है प्रवाहित होती है। विकिपीडिया पे आप देख सकते हैं, हालांकि विकिपीडिया को बहुत ज़्यादा ऑथेंटिक नहीं मानते हैं, तो थोड़े से जो है अन्य साक्ष्य भी ढूंढने पड़ेंगे। तो ये नदी काफ़ी दूर तक उत्तर प्रदेश तथा बिहार राज्यों के बीच सीमा बनाती है और उत्तर प्रदेश में यह नदी महाराजगंज और कुशीनगर ज़िले से होकर बिल्कुल बॉर्डर से टच करके निकल जाती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उत्तर प्रदेश में ये इंटर ही ना करती हो। उसके बाद जो है यह बिहार में चंपारण, सारण और मुजफ्फरनगर ज़िलों से बहती हुई जो है पटना के निकट जो है गंगा में मिल जाती है। इसके लिए जो है एक मैंने ऑथेंटिक सोर्स खोजने का प्रयास किया गया है। तो ये वेबसाइट का नाम है India W R I S G O V dot in. इस पर देखेंगे, ये, ये पूरा फुल फॉर्म है India water resources information system. ये सरकारी भारत सरकार की वेबसाइट है। यहाँ पर जब गंडक बेसिन आप पढ़ेंगे जो है तो यहाँ पर यहाँ पर साफ लिखा है the river flows in a southerly direction and forms the boundary between Uttar Pradesh and Bihar and about for about 45 kilometre. It then flows through Bihar and finally joins the rivers Ganga opposite Patna. तो जब उत्तर प्रदेश और बिहार की कोई नदी सीमा रेखा बना रही हो तो ऐसा तो है नहीं कि सीमा रेखा जो है केवल वो नेपाल नेपाल में ही बना के निकल जाएगी, और बहुत सारी और जगह पे भी इंफॉर्मेशन दी हुई है। तो दोस्तों इस तरह से ये कुछ इतने प्रश्न थे जिन पे आप जो है ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, और सभी का जो है प्रूफ भी आपको दिया गया है जिससे कि आप उसको लगा सकें, उसके बारे में साफ-साफ लिख सकें। यहाँ पर एक ध्यान दीजिएगा कि आप किसी दूसरे के सहारे मत बैठिएगा कि कोई आपकी जगह जो है ऑब्जेक्शन फाइल करेगा। जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोग फाइल करेंगे उतना ही सबका फ़ायदा होगा, और विशेषकर जो लोग को जो है ऐसा लग रहा है कि उनके नंबर कम है, उनके साथ जो है वो बाहर हो सकते हैं मेरिट में, उनको तो जो है ज़रूर निश्चित रूप से जो है इन प्रश्नों पर ऑब्जेक्शन करना चाहिए, जिससे कि जो है इसमें जो है सुधार हो सके। हालांकि आयोग द्वारा आज तक जो है इसका पिछले RO/ARO में ज्वाइनिंग तक होने लगी 2016 वाली जो री EXAM हुआ था, और अभी तक जो है ना तो कटऑफ दी गई है, ना ही जो है उसका दोबारा कोई संशोधित उत्तर कुंजी या आंसर की जारी की गई है। अब चलिए बात करते हैं मुख्य परीक्षा की और उसके लिए जो है क्या कटऑफ संभावित रह सकता है, इस पे हम लोग बात करेंगे। तो सम चौदह नंबर पे आप देख सकते हैं मुख्य परीक्षा कब से है, 10 अप्रैल 2022 से है। तो दोस्तों एक चीज़ जान लीजिए कि अगर जो है आपको ऐसा लगता है और मेरी द्वारा संभावित कटऑफ के आप आसपास हैं या नहीं भी हैं, आप उससे दो चार नंबर नीचे हैं, तो आपको फिर भी जो है प्रयास करके और मुख्य परीक्षा की तैयारी शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि आप जानते हैं फरवरी के पहले हफ्ते से पहले जो है इसका रिजल्ट आना मुश्किल है। बहुत जल्दी करेंगे तो जनवरी के लास्ट वीक तक इसका रिजल्ट आएगा प्रीलिम्स का, और ऐसी स्थिति में आपको केवल मार्च और अप्रैल, फरवरी, मार्च, अप्रैल, अप्रैल में तो 10 तारीख को पेपर ही है, यानी केवल दो सवा दो महीने का समय मिलेगा मेंस की तैयारी के। तो आप क्वालिफाई करके भी जो है इतने कम समय में मेंस की तैयारी नहीं कर पाएंगे। अब सबसे पहली चीज़ है कि रिक्तियाँ कितनी हैं। तो जो जब ये विज्ञापन जारी हुआ था उस समय जो है सामान्य चयन के लिए 228 और विशेष चयन के लिए 109। यहाँ विशेष चयन का मतलब है समीक्षा अधिकारी जो अकाउंट्स वाली पोस्ट होती है, उत्तर प्रदेश सचिवालय की चार जो है रिक्तियाँ, और सहायक समीक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश की 105 वैकेंसीज, जिनका यहाँ पर वो भी दिया है कि इनका ब्रेकअप क्या है रिजर्वेशन वाइज। तो ये जो है विशेष चयन में जो है 109 पोस्टें हैं और सामान्य चयन में 228 पोस्ट हैं। तो इस तरह से कुल पोस्ट उस समय थी तीन सौ सैंतीस जब ये विज्ञापन जो है मार्च 2020 में जारी हुआ था। आज की डेट में जैसा कि जो है लोग बताते हैं और कई बार जो है इस तरह से चर्चा में भी आया है कि लगभग 400 वैकेंसीज हो चुकी हैं। अब ये जो सामान्य चयन है इसमें जो है प्रश्न उठता है कि समीक्षा अधिकारी की कितनी वैकेंसीज हैं। तो उस समय जो है लगभग 115 जो है वैकेंसीज थी, लेकिन आज ये वैकेंसीज जो है लगभग 150 हो चुकी है। तो समीक्षा अधिकारी की वैकेंसी बहुत ज़्यादा नहीं है, अगर देखा जाए तो 400 में लगभग 150 वैकेंसीज हैं। और ये 400 भी ये है कि अभी ये जुड़ी नहीं है, लेकिन कहा जा रहा है कि जब तक जो है प्रीलिम्स का रिजल्ट आएगा तब तक ये जो है उसमें ऐड कर ली जाएंगी। बाकी जो है कितने तरह की पोस्ट हैं ये सभी आप लोग जानते हैं, आपने पढ़ा होगा। तो अब जो है ये जो कट ऑफ की बात है, हालांकि मैं कट ऑफ बताने के बहुत ज़्यादा पक्ष में नहीं रहता हूं, क्योंकि कट ऑफ का अनुमान जो है लगाना एक बहुत ही साइंटिफिक मेथड है और जो स्टैटिस्टिक्स पर आधारित है। इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि कितने लोगों ने परीक्षा दी, किस कैटेगरी के कितने लोगों ने परीक्षा दी। फिर जो है आपके पास एक बड़ा पूल होना चाहिए, कम से कम 25-30 हज़ार स्टूडेंट्स का जो है आपके पास सर्वे होना चाहिए, जो पॉसिबल नहीं है। मैंने प्रयास किया था। तो जैसे ये पाँच लगभग पाँच हज़ार विद्यार्थियों ने जो है इस तरह से वोट किया, इस तरह टेलीग्राम ग्रुप में जो है मैंने पोल कराया था, वहाँ पर भी जो है चार पाँच हज़ार लोगों के रिस्पांस मिले हैं। बाकी जो है लास्ट वीडियो के कमेंट में जो है करीब 300-400 कमेंट हैं जिसको मैंने कंसीडर किया। तो मैं ये कह सकता हूँ कि लगभग 12 से 15 हज़ार स्टूडेंट्स का जो आकलन है उसके आधार पर जो है मैं ये आपको बताने जा रहा हूँ कि इसमें किस तरह से कट ऑफ जा सकती है। लेकिन मैं पहले एक बात बता दूँ कि जो मैं बोल रहा हूँ वो ब्रह्म वाक्य नहीं है, और मैं क्या कोई भी जो है अगर आपको अगर कट ऑफ के बारे में एक अनुमान ही बता सकता है, कभी भी जो है कोई बिल्कुल सही प्रिडिक्शन इस बारे में नहीं कर सकता है, क्योंकि ये एक भविष्यवाणी है और भविष्यवाणी हमेशा सही नहीं होती है। केवल ये है कितना बड़ा आपका सैंपल साइज है उसके आधार पर जो है ये कट ऑफ बताया जा सकता है। तो ओ लेवल भी अब बहुत ज़्यादा लोगों ने कर लिया है, इसलिए ए आर ओ में भी अब काफ़ी जो है मारामारी है, यानी काफ़ी कंपटीशन बढ़ गया है। तो सबसे पहले जो है हम सामान्य समीक्षा अधिकारी आर ओ की बात करते हैं, जो सचिवालय, यूपीपीएससी, राजस्व परिषद इत्यादि में पोस्टें आती हैं। तो इसमें अगर हम जनरल और ओबीसी दोनों में कोई अंतर नहीं रहता है, आप पिछले सालों में कई बार देख चुके होंगे। तो जनरल और ओबीसी की कट ऑफ की अगर हम बात करें तो ये जो है 125 प्लस माइनस वन, यानी ये 124 भी जा सकती है और 126 भी जा सकती है। लेकिन इसका मेरा कहने का मतलब ये नहीं है कि इससे नीचे वाले बिल्कुल आज से ही पढ़ाई करना बंद कर दें कि दिवा, दिवाकर सर ने बोल दिया है तो अब जो है 123 वाले का नहीं हो सकता है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं पहले भी आपसे कह चुका हूँ कि ये एक अनुमान है, जितना मेरे सामने जो है डेटा उपलब्ध है और जो पिछले सालों का जो है अनुभव है, पेपर की जो कठिनाई का स्तर है, इसके आधार पर मैं कह सकता हूँ कि ऐसी संभावना है कि 124 से नीचे जो है कट ऑफ बिल्कुल ना जाए, या ये जो है 126 प्लस के आसपास भी जा सकती है। तो 124 से 126 के बीच में, यानी इसको हम 125 प्लस माइनस वन कहेंगे। लेकिन मेरी सलाह आप लोग को यही है कि अगर आप जो है 122, 123 पर भी हैं, दो नंबर नीचे भी हैं, तो आपको जो है मेंस की तैयारी फ़िलहाल शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि बाद में जब इसका रिजल्ट आएगा तब आपके पास बहुत ज़्यादा पर्याप्त समय नहीं होगा। और जो लोग वास्तव में सीरियस हैं वो तुरंत जो है हमारे RO/ARO Mains के बैच को ज्वाइन कर लीजिए। पिछली बार हम लोगों ने आठ से दस सिलेक्शन जो है फ्लैट दिए थे जो है, और इस बार जो है ये हमको संख्या बढ़ेगी आप लोग के माध्यम से। अब यहीं पर बात आती है ई डब्ल्यू एस की। तो ई डब्ल्यू एस और जनरल की कैटेगरी में ज़्यादा से ज़्यादा एक नंबर का अंतर रह सकता है, कम या ज़्यादा हो सकता है। तो इसमें भी जो है हम 125 प्लस माइनस वन ही मान के चल सकते हैं। कभी-कभी ई डब्ल्यू एस ऊपर भी जा सकता है, 126, 127 भी जा सकता है। लेकिन अगर आप 124 से ऊपर या 124 हैं तो आप जो है ई डब्ल्यू एस में क्वालिफाई कर सकते हैं। ये कोई जो है हार्ड एंड फास्ट ज़रूरी नहीं है।
अब जो है हम बात करते हैं एससी कैटेगरी की, और इसी में डीएफएफ भी आ जाता है लगभग, क्योंकि दोनों का बराबर ही जाता है। तो एससी कैटेगरी की अगर हम बात करें तो ये 105 प्लस माइनस वन जो है यहाँ पर इसका जा सकता है, 103, 103 तक भी जा सकता है, लेकिन जो है एक अभी का जो मेरा मोटा अनुमान है, जो सर्वे है उसके अनुसार जो है ये 100 प्लस 105 प्लस माइनस एक जा सकता है। एसटी का भी आप लोग पूछेंगे ही ज़रूर, क्योंकि आप लोग को सब कुछ जानना है। तो ये जो है पचासी से सत्तासी के बीच में एसटी जा सकता है। पीएच कैटेगरी इसमें जो है अट्ठानवे के आसपास जो है, अट्ठानवे प्लस माइनस, या ये इसको यूँ कह लीजिए कि पंचानवे के आसपास जो है पीएच भी जा सकता है, फिजिकली पंचानवे प्लस माइनस दो। अब जो है महिलाओं की संख्या बहुत ज़्यादा है, उनकी जो है स्पेशल डिमांड रहती है और चूँकि उनको स्पेशल आरक्षण भी मिला हुआ है, तो महिला का जो है जो मेरिट जा सकती है वो 112 प्लस माइनस दो जा सकती है। यानी आप ये मान के चलिए कि अगर आपके 110 से ऊपर नंबर हैं तो आपको तैयारी जो है स्टार्ट कर देनी चाहिए। तो फीमेल्स की जो है इतनी रह सकती है। अब एग्जैक्ट जो है बताने का कोई मतलब नहीं, क्योंकि एग्जैक्ट जो है कोई भी बता नहीं सकता है। इसके बाद अगर हम बात करें एआरओ के पोस्ट की, तो एआरओ में यूपीपीएससी, सचिवालय, राजस्व परिषद इत्यादि आते हैं। तो इसमें जनरल और ओबीसी की अगर हम जो है देखेंगे तो इसमें 90 प्लस माइनस टू जो है ये मेरिट रहने की संभावना बन सकती है। आपको लगता होगा कि पेपर बहुत हार्ड था जीएस का, लेकिन आपको दूसरी तरफ ये भी सोचना चाहिए कि हिंदी का पेपर आसान था और जिन्होंने भी ठीक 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 ठाक तैयारी कर रखी है उन्होंने 55 प्लस उसमें निकाला है। और जीएस में भी लोगों ने जो है पैंसठ, सत्तर, पचहत्तर तक बहुत आराम से निकाले हैं, भले ही सभी का इस प्रकार ना हो। तो और ऊपर से जो है सीटें भी कम हैं, तो ये सोचना कि मेरिट बहुत लो जाएगी ऐसा पॉसिबल नहीं है। लेकिन मैं एआरओ में सलाह दूंगा, क्योंकि ओ लेवल एक्चुअल में कितने हैं ये हमको नहीं पता है और इस तरह की कोई कैलकुलेशन अवेलेबल नहीं है। तो जो लोग भी पचासी प्लस हैं ओ लेवल के साथ में, उनको जो है तैयारी करना चाहिए एआरओ में जो फॉल करते हैं, और बाकी जो है वेट करना चाहिए फाइनल जो है इसका रिजल्ट आने का। एससी में अगर यहीं पर बात कर लें जो है तो ये पचहत्तर प्लस माइनस दो हो सकता है। एसटी में जो है छाछठ सड़सठ तक, यानी आप ये कह लीजिए कि पैंसठ प्लस दो माइनस दो हो सकता है। और ए आर ओ में फीमेल की अगर हम बात करें तो ये पचासी से सत्तासी के बीच में और पचासी से थोड़ा नीचे भी चौरासी भी हो सकता है। तो अगर आप जो है तिरासी चौरासी तक भी हैं तो आपको जो है ए आर ओ में तैयारी जो है फीमेल्स में शुरू कर देनी चाहिए। तो ये दोस्तों अनुमान रहा। इसके बाद जो है आर ओ उर्दू भी एक पोस्ट है, इसमें जो है अगर उर्दू में देखा जाए तो जनरल में जो है अट्ठासी प्लस माइनस वन जा सकता है, क्योंकि इसके बहुत कम रिस्पांस आए हैं इसके लिए, क्योंकि बहुत कम लोग इसको भरते ही हैं, तो इसके बारे में बहुत ज़्यादा श्योरिटी से कोई बात नहीं की जा सकती है। इसमें अगर एससी की बात करें तो पचहत्तर प्लस माइनस वन हो सकता है और वुमेन इसमें जो है सत्तासी अट्ठासी नंबर तक जो है हो सकता है। ये उर्दू वालों का है। इसी तरह से अगर समीक्षा अधिकारी लेखा की बात करें, अकाउंट्स की बात करें, तो वो जो है मेरिट जो है इससे भी ऊपर जाती है। जो पिछले वर्षों का अनुभव है, जो आरओ की सामान्य मेरिट है उससे ऊपर जाती है, तो वहाँ पर जो है उम्मीद 130 प्लस की होनी चाहिए, जैसा कि पिछले वर्षों में देखने का पैटर्न मिला है। हालांकि उसके भी बहुत ज़्यादा जो है पोल में हमको वो लोगों ने जो है नहीं बताए हैं नंबर, तो एक अनुमान जो आपको जानना था वो मैंने जो है बता दिया। तो दोस्तों कुल मिलाकर जो है बात यह है कि अगर आप जो है 122 123 के ऊपर जो है जनरल में नंबर आपके आ रहे हैं काट पीट कर जो है माइनस मार्किंग को हटाकर आरओ के लिए सामान्य वर्ग में, तो आपको तैयारी करनी चाहिए और उसी के अकॉर्डिंगली। और मैं तो कहूँगा जो लोग भी जो है मैं मेरे प्लस माइनस दो के ऊपर नीचे भी नीचे भी दो हैं, उनको भी तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि अगर भाग्य ने साथ दिया और ये जो ऑब्जेक्शंस अगर किए गए, ऑब्जेक्शंस किए गए सही समय पे पहुंच गए और आयोग ने उसको अच्छे से कंसीडर कर लिया, तो बहुत बड़ा उलटफेर देखने को मिल सकता है, जो आप लोगों ने आरओ के री EXAM 2016 में देखा भी था। लोगों का जो है जो प्राइमरी आंसर की आई थी पहली, उसके अनुसार जो है 130 था, उनका सिलेक्शन नहीं हुआ था, और जिनका 125 था पहली आंसर की से उनका सिलेक्शन हो गया था। तो इसलिए कुछ भी नहीं कहा जा सकता है अगर, क्योंकि अच्छे खासे प्रश्नों की भी संख्या है, 8 से 10 प्रश्न है, और ये बहुत बड़ा उलटफेर पिछले साल की तरह, यानी पिछले EXAM आर ओ री EXAM 2016 की करने की क्षमता रखते हैं। तो सभी को तैयारी करना चाहिए। मैंने एक जो है संभावित उत्तर बता, संभावित जो है कटऑफ बताने का प्रयास किया, और मेरा इरादा किसी को प्रसन्न करने का या किसी को नाराज़ करने का नहीं था। मेरे सामने जो डेटा था मैंने एक ऑनेस्ट अपनी ओपिनियन रखी है, आप उससे सहमत भी हो सकते हैं, असहमत भी हो सकते हैं।
लेकिन मैं यही कहूँगा कि जिन लोगों को भी ऐसा लगता है, अंदर से फील होता है और जो है ऑब्जेक्शन वाले क्वेश्चंस में उनको उम्मीद है, तो उन लोग को आरओ की तैयारी अभी से शुरू कर देनी चाहिए। और इसमें कोई आपका नुकसान भी नहीं है, अगर इस वर्ष नहीं भी होता है तो अगले वर्ष के लिए आपको काम आएगा। तो फिलहाल आप अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।